हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आलोक राज और मैं आप लोगों के लिए लाया हूं currentaffairs 24 और 25 दिसंबर 2018 का। फ्रेंड्स, अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया था सब्सक्राइब कर लें और दाएं साइड में बेल आइकन को जरूर क्लिक कर लें। फ्रेंड्स, यदि आपको इसकी पीडीएफ या किसी और currentaffairs की पीडीएफ चाहिए तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम चैनल का लिंक दिया गया है, वहाँ से आप टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके प्राप्त कर सकते हैं पीडीएफ नियमित, ठीक है। और लेक्चर की वहाँ पे लिंक भी भेज दी जाती है, तो वहाँ से भी आप देख सकते हैं यदि नोटिफिकेशन वगैरह नहीं जाता है तो टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करते हैं तो। चलिए फ्रेंड्स, यदि आपने बीपीएससी बिहार लोक सेवा का एग्ज़ाम दिया होगा तो उसमें currentaffairs के काफ़ी क्वेश्चन आए थे, सैंतीस क्वेश्चन टोटल थे जिनका सॉल्व मैंने डाल चुका है। और फिर यदि आपने नहीं देखा है तो इसी चैनल पर देख लीजिए। और उसमें हमारे बताए हुए currentaffairs से बहुत सारे क्वेश्चन आए थे, यानी कि तीस प्लस क्वेश्चन आए हुए थे, ठीक है। मैंने उसका भी पूरा प्रूफ के साथ डाला हुआ था। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं। पहला करंट है कि भारत ने परमाणु आयुध ले जाने में सक्षम अग्नि चार मिसाइल का सफल परीक्षण किया। क्या किया? अग्नि चार का सफल परीक्षण किया। यह क्या है? परमाणु आयुध ले जाने में सक्षम है, ठीक है। तो भारत ने ओडिशा तट से 23 दिसंबर 2018 को परमाणु आयुध ले जाने में सक्षम लंबी दूरी की, याद रखिएगा लंबी दूरी की मारक क्षमता वाली बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि चार का सफल परीक्षण किया। यह सामरिक मिसाइल का परीक्षण डॉक्टर अब्दुल कलाम द्वीप स्थित एकीकृत परीक्षण केंद्र आईटीआर के लॉन्च पैड संख्या चार से किया गया। आपको यह भी याद रखना है कि ये लॉन्च पैड संख्या कहाँ से है, इसका परीक्षण किया गया तो चार से। अग्नि चार मिसाइल का यह सातवां परीक्षण था। इससे पहले भारतीय सेना की सामरिक बल कमान एफ एफ सी द्वारा इसी स्थान से 2 जनवरी 2018 को इसका सफल परीक्षण किया गया था। परमाणु क्षमता वाली बैलिस्टिक मिसाइल अग्नि पाँच का सफल परीक्षण किया जा चुका है, जो कि 10 दिसंबर 2018 को। इसकी मारक क्षमता 5000 किलोमीटर है, ठीक। तो अग्नि चार की हम लोग बात करते हैं तो थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लें, क्योंकि कोई चीज़ ये जो बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ है तो इसके बारे में कहीं से भी क्वेश्चन पूछ सकता है, तो थोड़ा सा डिटेल्स जान लेते हैं, ठीक। तो इस मिसाइल को फ्रेंड्स यदि पूछता है कि किसने भी आ, मतलब निर्मित किया है, तो भारत की जो रक्षा अनुसंधान एवं विकास संगठन है जिसको डीआरडीओ बोलते हैं, उसने बनाया हुआ है, ठीक है।
और अग्नि चार एक इंटरमीडिएट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है। यह मिसाइल 20 मीटर लंबी है, ठीक है, और डेढ़ मीटर चौड़ी है और 17 टन इसका वजन है, ठीक है फ्रेंड्स। देखिए अग्नि पाँच जो मिसाइल है उसकी मारक क्षमता 5000 किलोमीटर है, ठीक। और इसकी जो है रेंज जो परीक्षण हुआ है अग्नि चार मिसाइल का, इसकी रेंज यदि पूछता है तो 4000 किलोमीटर है, ठीक है। और 4000 किलोमीटर की दूरी तक के ये लक्ष्य को भेदने में सक्षम है, तो ये भी आप नोट कर लें। और इसमें आपको मेन चीज़ एक और नोट करना है कि अग्नि चार मिसाइल जो है वो सतह से सतह वाली है, ठीक है, सतह से सतह, क्योंकि बहुत सारे एग्जाम में पूछा हुआ है कि ये मिसाइल सतह से आकाश में मार करती है या आकाश से सतह में ऐसे, तो ये सतह से सतह है, ठीक है। अग्नि चार मिसाइल में पांचवी पीढ़ी के कंप्यूटर लगे हैं, ठीक। आधुनिक विशेषताएं उड़ान के दौरान आने वाली खामियों से खुद को ठीक एवं दिशा निर्देशित कर सकता है ये, ठीक। और बाकी इसमें इम्पोर्टेंट नहीं है, संडे के लेक्चर में इसको और ज़्यादा कवर कर देंगे, पूरी मिसाइलों को ही बता देंगे, अग्नि चार, अग्नि पाँच, अग्नि तीन, जो भी है सभी चीज़ें, ठीक, संडे को। चलिए, ये सामान्य जानकारी के लिए है। जीएसटी परिषद ने तेईस वस्तु वो सेवाओं दर को कम किया, ठीक ठीक है। तो इसने जीएसटी परिषद ने कम किया, तो जीएसटी परिषद के बारे में भी थोड़ा सा डिटेल्स हम लोग देख लेंगे, जीएसटी परिषद क्या है और इसका गठन कब हुआ, बट इसको थोड़ा सा देख लेते हैं। वस्तु एवं सेवा कर परिषद, जीएसटी काउंसिल जिसको बोलते हैं, 22 दिसंबर 2018 को आम लोगों को राहत देते हुए TV screen, cinema ticket, power bank सहित तेईस वस्तुओं पर जीएसटी दर कम करने की घोषणा कर दी। यह संशोधन 1 जनवरी 2019 से प्रभावित होगा। बाकी चीज़ आप पढ़ लीजिए और तब तक मैं जीएसटी परिषद के बारे में बता देता हूँ, ठीक है। तो जीएसटी परिषद जो है वस्तु एवं सेवा कर परिषद भी बोलते हैं, जीएसटी काउंसिल भी बोलते हैं। इसका गठन कब हुआ था यदि आपके एग्जाम में पूछता है तो जीएसटी परिषद का गठन 15 सितंबर 2016 को किया गया था, ठीक है फ्रेंड्स। यह परिषद क्या करती है, इसका कार्य क्या है, मैं उसको भी बताता हूँ, आप नोट भी कर सकते हैं इसे। यह परिषद देश में जीएसटी का निर्धारण से संबंधित प्रमुख नीति निर्माता संगठन है। यह परिषद जीएसटी कर दर, ठीक है, कर में छूट, टैक्स में जो छूट होता है उसे दे सकती है। कर नियम यानी कि टैक्स का जो नियम होता है उसे बना सकती है तथा कर डेडलाइन इत्यादि का निर्धारण करती है, ठीक है। जीएसटी परिषद के अध्यक्ष इस समय जो है वो केंद्रीय वित्त मंत्री हैं, ठीक है। तो आपको बताना है कि भारत के वित्त मंत्री कौन है कमेंट बॉक्स में, ठीक। इसके सदस्य के रूप में वित्त राज्य मंत्री के साथ साथ राज्यों के दो केंद्र, ठीक है, राज्यों एवं दो केंद्र शासित प्रदेशों के वित्त मंत्री के प्रतिनिधि भी शामिल होते हैं, ठीक है। केंद्र का इसमें एक तिहाई मत है, जबकि राज्यों का इसमें दो तिहाई दखल रखा गया है, ठीक है। जीएसटी परिषद में किसी प्रस्ताव के स्वीकृत होने के लिए तीन चौथाई बहुमत होना जरूरी है। जीएसटी परिषद की अधिसूचना जारी होने के बाद से परिषद की पहली बैठक 22-23 सितंबर 2016 को हुई थी, ठीक है। और अगली बात देखिए फिर इसमें क्या है ना कि ये चीज़ें कौन सी दरें कमी, कौन सी चीज़ें कम हुई, कौन सी वस्तु महँगी हुई। यदि आप सिविल प्रतियोगी हैं तो आपको इससे मतलब नहीं होना चाहिए। हाँ, जीएसटी क्या है इससे आपको ज़रूर जानना चाहिए, जैसा कि मैंने बताया, ठीक है फ्रेंड्स। तो आप और चैनल पे भी देखते होंगे currentaffairs वगैरह, आपको मालूम चलता होगा कौन कैसा बताता है, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स अगला करंट है कि राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस 24 दिसंबर 2018 को मनाया गया। तो इसमें स्क्रीन को आप लोगों को, स्क्रीन पे आप लोगों को दिख रहा होगा, लेकिन मैं आप लोग इसको पढ़िए तब तक मैं दूसरी चीज़ें बता दे रहा हूँ, ठीक है, कि उपभोक्ता दिवस कैसे है, क्या है, कब कब मनाया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो चलिए उपभोक्ता दिवस के बारे में सबसे बड़ी जो चीज़ है कि भारत में कोई भी चीज़ म-, मतलब मनाया जाता है तो उसका एक टैगलाइन होता है, ठीक है। जैसे कुंभ का भी टैगलाइन है, आपको बताना है कि कुंभ का जो इलाहाबाद में लग, सॉरी प्रयागराज में लगता है, पहले इलाहाबाद था, तो कुंभ का टैगलाइन क्या है, ठीक है, आपको बताना है, ठीक। तो वैसे ही ये राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस का भी एक टैगलाइन है, जिसको, जिसका मतलब नाम है उपभोक्ता शिकायतों के संबंध निपटान, ठीक है। उपभोक्ता शिकायतों के समयबद्ध निपटान, यानी कि उपभोक्ता की जो शिकायतें हैं उसे समय के अंदर उसका निपटाना करना है, ठीक है।
तो राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के बारे में जान लेते हैं। भारत में 24 दिसंबर को राष्ट्रीय उपभोक्ता दिवस के रूप में मनाया जाता है, क्योंकि उप उपभोक्ताओं के शोषण से बचाने के लिए 24 दिसंबर 1986 को ही उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 लागू किया गया था। क्या किया गया था? आज ही सॉरी ये 25 हो गया, 24 दिसंबर, ठीक है, 24 दिसंबर 1986 को क्या किया गया था? उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम 1986 लागू किया गया था, ठीक है। तो इसी के कारण मनाया जाता है। इसके बाद इस अधिनियम में उन्नीस सौ इक्यानवे तथा उन्नीस सौ तिरानवे में संशोधन किया गया। उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम को अधिकाधिक कार्यरत और प्रयोजनपूर्ण बनाने के लिए दिसंबर 2002 में एक व्यापक संशोधन लाया गया और 15 मार्च 2003 को लागू कर दिया गया। परिणाम स्वरूप उपभोक्ता संरक्षण नियम उन्नीस सौ सतासी में भी एक संशोधन किया गया तथा 5 मार्च 2004 को अधिसूचित किया गया, ठीक है। भारत में यह दिवस पहली बार कब मनाया गया यदि पूछता है तो वो 2000 साल 2000 में मनाया गया था, ठीक है। यह दिवस भारत में अब प्रत्येक वर्ष मनाया जाता है। भारत सरकार ने उपभोक्ता के हितों की रक्षा करने तथा उनके अधिकारों को बढ़ावा देने के उपभोग उद्देश्य से उपभोक्ता संरक्षण अधिनियम कानून को बनाया था। और बाकी इस कानून संरक्षण अधिनियम की जो उन्नीस सौ छियासी था उसमें भी जैसे कि सुरक्षा का अधिकार, सूचना का अधिकार, चुनने का अधिकार, सुन जा, सुने जाने का अधिकार, उपचार का अधिकार, उपभोक्ता शिक्षा का अधिकार, ये सब चीज़ें हैं, ठीक है। चलिए अब बाकी संडे को और डिटेल्स बताएँगे, ठीक है, नहीं तो वीडियो ये लंबी हो जाएगी। चलिए अगला है कि रक्षा मंत्री जो है निर्मला सीतारमन ने सूचना समकेंद्र समेकन केंद्र का उद्घाटन किया। किसने किया? निर्मला सीतारमन ने किया, ठीक है। चलिए तो यहाँ पे आपको ये भी एक चीज़ मिल गई कि रक्षा मंत्री कौन है। इन्होंने 22 दिसंबर 2018 को सूचना प्रबंधन और विश्लेषण केंद्र का गुरुग्राम में सूचना समेकन केंद्र हिंद महासागर क्षेत्र I F C I O R का शुभारंभ किया। इस कार्यक्रम में रक्षा मंत्रालय, विदेश मंत्रालय, गृह मंत्रालय, जहाज रानी मंत्रालय के अधिकारियों के प्रतिनिधि के अतिरिक्त एन एस सी एस राजदूत और साझेदार देशों के रेजिडेंट डिफेंस अटैचियों ने भी भाग लिया।
तो I F I F C I O R का जो बात चल रहा है, इसका उद्देश्य क्या है, उसके बारे में हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो I F C जो है और फिर आई ओ आर जो है, इसका उद्देश्य सहयोगी देशों और बहुराष्ट्रीय एजेंसियों के साथ नौवहन जागरूकता और सूचना साझा करने के लिए परस्पर सहयोग करना है, ठीक है। चलिए, इसमें और कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। इस केंद्र के जरिए जो है भारत समुद्री परिवहन, नौकाओं के संचालन और अन्य गतिविधियों पर नज़र रख पाएगा। यह तकनीक समुद्र सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए एक नोडल केंद्र साबित होगी और इसकी मदद से ही हम हिंद महासागर के क्षेत्र में शांति और स्थिरता का बढ़ावा देंगे, ठीक है। इस क्षेत्र में शांति को बढ़ावा देने के लिए Bharat I F C I O R से मिली जानकारियों को मित्र राष्ट्रों से भी साझा करेगा, ठीक है। और बाकी चीज़ें इसमें इम्पोर्टेंट नहीं है, जो इम्पोर्टेंट थी मैंने बता दिया, बाकी आ, कोई इम्पोर्टेंट नहीं है। चलिए अगला है, बिहार के सिलाव ख्वाजा व्यंजन को जी आई टैग प्रदान किया गया। तो बिहार में मिलने वाली प्रतिष्ठा प्रतिष्ठान एक सिलाव ख्वाजा को हाल ही में भौगोलिक संकेत जी आई दिया गया है। बिहार की यह पारंपरिक मिठाई है। इस क्षेत्र की इस क्षेत्र की विशिष्टता को दर्शाने में अहम भूमिका निभाएगी। G I deputy registrar G Naidu ने इस व्यंजन को जी I tag मिलने की घोषणा की। माना जाता है कि सिलाव ख्वाजा की शुरुआत उत्तर प्रदेश के पूर्वी जिले तथा बिहार के पश्चिमी जिलों से हुई है, ठीक है। इसका निर्माण गेहूं, चलिए यदि आपको मन करे कभी बनाने का तो मैं उसका आइडिया बता देता हूँ। इसका निर्माण गेहूं के आटे, मैदा, चीनी तथा इलायची इत्यादि से किया जाता है। वर्तमान में यह व्यंजन बिहार, ओडिशा, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश इत्यादि में काफ़ी लोकप्रिय है। इससे पहले बिहार की शाही लीची को जीआई टैग प्रदान किया गया है और ये क्वेश्चन आपके उत्तर प्रदेश में पूछा भी था, शाही लीची वाला, ठीक है। और फिर कोई एक और एग्जाम में पूछा हुआ था, पीपीएससी में नहीं पूछा था।
ठीक है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स, मैंने यहाँ पे 24 और 25 दिसंबर के currentaffairs की बात की। वीडियो थोड़ा सा लंबा चला गया तो कोई नहीं, इसमें मैंने जो भी इम्पोर्टेंट चीज़ें थी मैं पूरा बताने की कोशिश करता हूँ कि क्या इम्पोर्टेंट चीज़ें हैं, और आप लोग इसे कहीं नोट करते चलते हैं तो बहुत अच्छी बात है, आपके फ़ायदे की बात है। और यदि आप संघ लोक सेवा आयोग दे रहे हैं तो निश्चित मान के चलिए 2 जून को एग्ज़ाम होने वाला है, तो उसके लिए बहुत बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक मैं हमेशा बताता हूँ। ठीक है फ्रेंड्स, और मेंस के लिए भी इतिहास से मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, एक एक क्वेश्चन वाइज कराने की कोशिश कर रहा हूँ। ठीक है, उसका भी अभ्यास आप लोग करते रहिएगा। चलिए फ्रेंड्स, मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।